वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को पूरा देख लेंगे यानी कि लास्ट तक देख लेंगे, मैं आपको बता रहा हूं कि 75 नंबर का पूर्णांक होता है, आप उसमें कम से कम 60 से 70 नंबर ला सकते हैं गारंटी के साथ। जो जो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में वही सारे क्वेश्चन आपको तैयार करना है और वीडियो को अंत तक बने रखना है ताकि आपको कुछ भी पॉइंट जो हो वो मिस ना हो पाए। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, 15 मिनट के आसपास ही होगी, लेकिन महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है क्योंकि हमने पूरा का पूरा अर्थशास्त्र का इसमें महासंग्राम महामैराथन कर दिया है, क्योंकि आपको अब कोई अन्य वीडियो या फिर अन्य कोई क्वेश्चन तैयार करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ इसमें दिए गए सारे क्वेश्चन को तैयार कर लेंगे क्योंकि ये महासंग्राम रिवीजन वीडियो होने वाली है। ठीक है, सबसे पहले हम आपको मॉडल पेपर प्रस्तुत कर रहे हैं इसी वर्ष 2024 का, इकोनॉमिक्स का, अर्थशास्त्र का, ठीक है, जो कि प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स ये प्रश्न पत्र का नाम है। और उसके अलावा और भी most important question and answer include किए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट ही मोस्ट ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, टुकड़ों की जो वीडियो होती, छोटी छोटी वीडियो जो आप लोग देखते हैं कि इसमें एक क्वेश्चन आ जाएगा, उन सभी का मैंने इसमें महासंग्राम कर दिया। ठीक है, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। भी पेपर आप देखने मतलब कि देने जाएंगे जब आपका एग्जाम होगा तो आपको कल पर, परसों जब भी आपकी परीक्षा हो तो ऐसे ही पेपर होगा, फर्स्ट पेपर ऐसे ही होगा, वहाँ पर लिखा रहेगा First Semester एग्जामिनेशन 2023-24, प्रश्न पत्र का नाम लिखा होगा, पूर्णांक लिखा होगा और अति लघु उत्तर, लघु उत्तर, दीर्घ उत्तर टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अति लघु उत्तर हम देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में इस बार भी आने की उम्मीद है, और उसके बाद फिर क्वेश्चन आंसर वाले सीरीज की ओर चलते हैं। चलिए, पहला प्रश्न है कि घटती सीमांत उपयोगिता की दो प्रमुख विशेषताएं बताइए। इसी वर्ष 2024 में पूछा गया क्वेश्चन है, इन इसका भी उत्तर आपको मिलेगा, कहीं और भागने की आवश्यकता नहीं, सब आपको मिलेगा। ठीक है, उत्तर भी मैं आपको बता रहा हूं कैसे मिलेगा। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। सीमांत उपयोगिता फिर हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता ही आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है भैया समोत्पाद रेखीय तटस्थता वक्र रेखाओं में किस प्रकार की विभिन्न है, विभिन्न मतलब की विभिन्नता होती है या फिर भिन्न होते हैं, तो ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण है, इसलिए इग्नोर कर सकते हैं। तरलता पसंदगी, ठीक है, ये कभी कभार आ जाता तो आप इसे तैयार कर लेंगे। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि हमेशा मतलब कि आता ही आता है, अनाधिमान वक्र, उदासीनता वक्र हमेशा फंसता है परीक्षा में, ध्यान रखेंगे इसको। अगला है कि मौद्रिक मजदूरी व वास्तविक मजदूरी की व्याख्या कीजिए। ठीक है, तो ये भी कभी कभार आता है, लेकिन मजदूरी से जुड़ा एक क्वेश्चन तो पक्का फंसेगा फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। और अगला क्वेश्चन गारंटी वाला क्वेश्चन 101% आएगा ही आएगा, मांग का नियम यानी कि what is the law law of demand, यानी कि डिमांड, कोई चीज़ की मांग होती नहीं कि भैया ये हमें चाहिए चाहिए, मांग, जैसे कि मार्केट में बोलते नहीं कि भाई आपने जो मतलब कि जो आप इस बार एग्जाम्पल ग्रुप में ये नमकीन लाए थे, ठीक है, महेश कस्तूरी नाम की नमकीन लाए थे, ठीक है, या फिर कोई भी नाम की नमकीन लाए थे, ये बहुत ही अच्छी थी, ठीक है, तो वो आपके पास ख़त्म हो गई, ठीक, आप जितना लाते हैं उतना ख़त्म हो जाती है, तो लोग क्या करेंगे, उस चीज़ की डिमांड करने लगेंगे, हाँ भैया यही वाली मंगाइए, डिमांड, ठीक है। तो इसी से संबंधित ये क्वेश्चन है और ये जो सारे क्वेश्चन आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, ठीक है, और ये मॉडल पेपर, ये सभी को हमने अलग अलग वीडियो में, कई सारे वीडियो में छोटा छोटा आप लोगों को वीडियो बना के उनको आप सभी को जानकारी दी है। लेकिन इस वीडियो में हमने सारे जो क्वेश्चन होते हैं, छोटी छोटी जो वीडियो हमने बनाई, उन सभी का इसमें मिक्स कर दिया है, ताकि आपको पूरा का पूरा पैकेज मिल जाए, ताकि आपको भागना ना पड़े, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। पॉपुलर क्वेश्चन, इसका उत्तर नीचे हमारे पीडीएफ में प्रस्तुत है, ठीक है। तो पहले जान लीजिए कि कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उन्हीं को तैयार करेंगे आप सभी, ठीक है। अगला है कि हौसमान सीमांत उपयोगिता से क्या समझते हैं, ये भी आ जाता है, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अनाधिमान वक्र की चार विशेषताएं कभी कदार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन गारंटी वाला, जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है कि पूर्ण प्रतियोगिता की तीन विशेषताएं बताइए, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे, ठीक है। उसके बाद अब आपको अगला क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि मूल विभेद की दो परिभाषा, ये भी कई बार आ चुका, तो इसको भी आपको तैयार कर ही लेना, गारंटी गारंटी वाला क्वेश्चन है। तो इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे आपको अति लघु उत्तरीय में। फिर हम बढ़ेंगे लघु उत्तरीय को। लघु उत्तरीय में देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण आपकी परीक्षा के लिए साबित हो सकते हैं महत्वपूर्ण। पहला ही क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला है कि मांग को निर्धारित करने वाले महत्वपूर्ण कारकों को समझाइए। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है और इस बार पूरी उम्मीद है कि आपकी परीक्षा में फंसेगा ही फंसेगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। अल्पकाल में कुल लागत, औसत लागत तथा सीमांत लागत। देखिए अल्पकाल में कुल लागत, औसत लागत, सीमांत लागत, इन तीनों के बारे में आपको तैयार कर लेना, आपके 10 से 12 नंबर पक्के हो गए। हाँ, मैं सही गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, ये प्रश्न फंसेगा और इन सभी का उत्तर हमारे नीचे जो पीडीएफ है उसमें मिलेगा, अभी आपको वो दिखा भी रहे हैं, ठीक है। पीडीएफ कैसे मिलेगा, कैसे आपको उत्तर कहाँ पर ढूंढना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एकाधिकार के अंतर्गत मूल्य निर्धारण किस प्रकार का है, इतना इग्नोर कर दीजिए, मूल्य निर्धारण से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा, तय है। और मूल विभेद, अगला क्वेश्चन है कि भैया मूल विभेद क्या है और विस्तृत में मूल विभेद के प्रकार बताइए, मतलब कि मूल विभेद की परिभाषा क्या होती है और डिटेल में मूल विभेद के जो प्रकार होते हैं उनके बारे में बताइए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। तो इस बार भी उम्मीद है पूरी आने की आपके एग्जाम में, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं जो दीर्घ उत्तर में आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि जिनको लॉन्ग टाइप बोलते हैं, जिनके उत्तर देने पे आपको कितने नंबर मिलते हैं। अलग अलग यूनिवर्सिटियों में अलग अलग है, जैसे कुछ यूनिवर्सिटी में दस नंबर मिलते हैं, कुछ में पच्चीस मिलते हैं। जैसे कि ये जिस यूनिवर्सिटी का पेपर है उसमें कहा कि भैया दीर्घ उत्तरीय का एक ही प्रश्न का उत्तर दीजिए, लेकिन आपको उसके लिए पच्चीस नंबर मिलेंगे। लेकिन कुछ यूनिवर्सिटी में दो कहता है कि भैया दीर्घ उत्तरीय के दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक है, दो आप एवरेज बात की चलिए, ठीक है, कि दो हमें दीर्घ उत्तरीय में लिखना है। बहुत ही टॉप लेवल का गारंटी वाला क्वेश्चन हमेशा फंसता है, एक सौ एक परसेंट गारंटी ले रहे हैं, प्रश्न फंसेगा और इसका उत्तर भी तैयार कर लिया है हमने, आपको देने ही वाले हैं, ठीक है।
मांग की कीमत लोच की श्रेणियां प्रकार की व्याख्या कीजिए। मांग की लोच को मापने के लिए मुख्य जो विधियां होती हैं, जो मेथड होते हैं, उनके बारे में लिखना। बहुत ही पॉपुलर गारंटी वाला क्वेश्चन है, 101% फंसेगा पक्का परीक्षा में। सेम वही तरह, मतलब कि सेम उसी तरह अगला भी प्रश्न है 101% ही वाला कि उपभोक्ता की बचत से आप क्या समझते हैं, इसे किस प्रकार मापा जा सकता है, इस धारणा का क्या महत्व है। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसेगा 100% श्योर के साथ, 101%। इसका भी उत्तर हमने तैयार कर लिया है आप सभी के लिए, उसको भी देने ही वाले हैं आप सभी को भी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया पूर्ण प्रतियोगिता की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। पूर्ण प्रतियोगी फर्म के अल्पकाल और दीर्घकाल में संतुलन कैसे प्राप्त होता है, उसके बारे में बताइए। ये क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, तो 50-50 वाला है, आ भी सकता नहीं भी आ सकता, आपकी इच्छा है तो तैयार करें और नहीं इच्छा तो ना तैयार करें। तो इसी प्रकार आपको आपकी परीक्षा में मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। कुछ इसी प्रकार सेम टू सेम ऐसे ही क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो जो मैंने बताए वो रिपीट हो सकते हैं 90%, ठीक है। अब हम ले चलते हैं आप सभी को क्वेश्चन आंसर की सीरीज की ओर। जो ऊपर मॉडल पेपर में क्वेश्चन था उसी का उत्तर देख लीजिए। उपभोक्ता की बचत क्या है इसके बारे में जानेंगे, फिर उत्पादन से क्या समझते हैं, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न, दोनों के दोनों महत्वपूर्ण हैं। तो पहले उपभोक्ता की बचत के बारे में जानते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे, किसी वस्तु से प्राप्त उपभोक्ता की बचत उस वस्तु के प्रयोग से प्राप्त उपभोक्ता तथा उसको प्राप्त करने के लिए त्याग की जाने वाली उपयोगिता के अंतर के बराबर होती है। और एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है मार्शल, इन्होंने कहा कि उपभोक्ता के बारे में बताया है कि किसी वस्तु के प्रयोग में, ध्यान सुनेंगे, किसी वस्तु के प्रयोग से वंचित रहने की अपेक्षा उपभोक्ता जो कीमत देने को तत्पर होता है तथा जो कीमत वह वास्तव में दे, मतलब कि वास्तव, मतलब कि रियल में देता है, ठीक है, वास्तव में देता है, उसका अंतर ही अतिरिक्त संतुष्टि की आर्थिक माप है, इसको उपभोक्ता की बचत कहा जाता है, ठीक है। मतलब कि कोई भी वस्तु है, कोई भी सेवा है, कोई भी सामान है, ठीक है, ठीक है, उसके प्रयोग से वो कोई भी उपभोक्ता है वो अभी वंचित है, मतलब कि उस सर्विस के बारे में या फिर वो, वो वह वस्तु कपड़ा है कोई भी ले लीजिए या फिर कोई भी सर्विस है, उससे वह वंचित है, अभी तक उसने उसको ना खरीदा है ना उसको सेवा में लिया है, ठीक है। तो उसके लिए जो उपभोक्ता होता है वो कोई भी कीमत देने के लिए तत्पर रहता है कि भैया इसको तो हमने यूज ही नहीं किया, ना तो इसे हमने इस सेवा में लाया है और ना इसके बारे में हम जानते हैं, तो इसके लिए हम कोई भी कीमत आपको देने के तैयार है, लेकिन एक बार हमें उसको, आ, यूज, ये वस्तु हमें दे दीजिए या फिर ये सेवा हमें दे दीजिए, ठीक है। ऐसे एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं, ठीक है। तो कोई वस्तु है उसको वो इंसान वंचित है यूज करने से या वस्तु खरीदने से, ठीक है, तो उसके लिए वो कोई भी कीमत देने के तैयार है कि हमको दे दीजिए, इसको हम यूज करेंगे, ठीक है, तो उसके लिए वो तत्पर रहता है कोई भी कीमत देने के लिए, ठीक है। तथा जो कीमत वह वास्तव में देता है, मतलब कि जो रुपये वो वास्तव में देता है उसका अंतर ही अतिरिक्त असंतुष्टि की आर्थिक माप है, मतलब कि वो तो कोई भी कीमत देने के तैयार है, लेकिन एक्चुअल में उस वस्तु की कीमत कुछ और होती है, लेकिन वो कहता है कि हम बढ़ा चढ़ा के भी देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है, वही कह रहा है यहाँ पर कि कीमत वास्तव में देता उसका अंतर ही अतिरिक्त संतुष्टि की आर्थिक माप है, इसको ही उपभोक्ता की बचत कहा जाता है, ठीक है। या फिर कम दे दे या फिर ज़्यादा दे दे, ठीक है, मतलब कीमत वो ज़्यादा भी दे सकता है, कम भी दे सकता है, तो उसको ही उपभोक्ता की बचत कहा जाएगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि उत्पादन से क्या समझते हैं? तो उत्पादन का मतलब ये हुआ कि हमारे पास मान लीजिए कि एक कंपनी है जिसमें हम चाय पत्ती का निर्माण करते हैं, ठीक है। क्या उत्पादन करते हैं? चाय पत्ती, जो आप लोग चाय पीते हैं उसमें चाय पत्ती पड़ती नहीं, तो हमारी फैक्ट्री है, कंपनी है, तो उसमें हम चाय पत्ती बनाते हैं, तो वही चाय पत्ती उत्पादन हो गई, ठीक है। उत्पादन करते हैं किस चीज़ का हम? चाय पत्ती का। तो उत्पादन का मतलब या तात्पर्य सामान्य रूप से किसी वस्तु के निर्माण से होता है, किंतु अर्थशास्त्र की दृष्टि से उत्पादन का अर्थ किसी स्वरूप के बदलते हुए वस्तु में उपयोगिता सृजन करने से होता है। इसका अर्थ को कुछ अर्थशास्त्री सही मानते हैं। इन अर्थशास्त्रियों का मत है कि वह क्रिया जो किसी वस्तु की उपयोगिता में वृद्धि कर दे लेकिन उसका विनिमय मूल्य ना हो, उत्पादन क्रिया नहीं होती है। विभिन्न अर्थशास्त्रीय जी हैं, जो अर्थशास्त्रीय लोग हैं, इन्होंने उत्पादन को निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित किया है। जैसे कि प्रोफेसर मार्शल के अनुसार इसकी परिभाषा दी गई है, आप पढ़ लीजिएगा, हमारे पास ज़्यादा समय है नहीं, लेकिन हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं ताकि आपके एग्जाम में आपको सफलता मिल जाए। कई बार आ चुका, ध्यान रखेगा, उत्पादन से जुड़ा और उपभोक्ता से जुड़ा क्वेश्चन कई बार आ चुका है। उत्पादन फलन ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। मूल्य नियंत्रण, ये देखिए ऊपर वाला जो क्वेश्चन था मॉडल पेपर में उसी का उत्तर है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। तटस्थता वक्र ये कभी कदार आता है, हमेशा नहीं फंसता, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन अगला वाला क्वेश्चन गारंटी वाला है, एक सौ एक परसेंट फंसेगा फंसेगा। मांग के नियम की मान्यताएँ या फिर मांग के नियम की परिभाषा, ऐसे प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे कि मांग के नियम की मान्यताएं अब अन्य बातें समान रहने पर आधारित है। मतलब कि जो मांग कोई डिमांड होती है उसका जो कुछ नियम होता है उसकी मान्यताएं अन्य बातें समान रहने पर आधारित है। अन्य बातें समान रहे वाक्यांश जिन बातों को सम्मिलित किया जाता है उन्हीं को इस नियम की मान्यताएं कहती हैं। तो कुछ मांग के नियम की मान्यताएं प्रचलित हैं और कुछ प्रस्तुत है जिनके बारे में जानते हैं। पहला है कि उपभोक्ता की आय यथा स्थिर रहनी चाहिए, ये हो गई। दूसरी हो गई कि उपभोक्ता की रुचि व स्वभाव में कोई परिवर्तन ना होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ठीक है। और अगला कि अन्य वस्तुओं के मूल्य से कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। किसी नई अवस्थान, ठीक है, अवस्थानापन्न वस्तु का उपभोक्ता को पता नहीं लगना चाहिए। तो ये कुछ मांग की मान्यताएं जिनको आ, आपको एग्जाम में लिखना है, अगर ये प्रश्न आ जाए तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मांग की रेखा से आप क्या समझते हैं, कभी कदार आता है, और मांग की नियम की व्याख्या गारंटी वाला क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा, तो इसको जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा।
अवसर लागत क्या है, ठीक है, तो अवसर लागत ही कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। और मांग की आय लोच ये हमेशा फंसता, जब जब भी मैंने उठा के देखा है, मांग की आय लोच और मांग की मूल्य लोच, ये दोनों क्वेश्चन हमेशा फंसते हैं। इन, इन दोनों क्वेश्चनों के बारे में आपको अच्छे से पढ़ी पढ़ी लेना ताकि आपके एग्जाम में आपको सफलता मिल जाए। मोस्ट मोस्ट टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान से सुन लीजिए, बाद में मत बोलिएगा कि सर आपने बताया नहीं, नहीं तो हम तैयार कर लेते। ठीक है, तो प्रतिनिधि फर्म से क्या तात्पर्य, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत कम प्रश्न आता है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण, क्योंकि यही आपकी क्वेश्चन पेपर का नाम है, यही आपका सब्जेक्ट है, सूक्ष्म अर्थव्यवस्था, जिसको इंग्लिश बोलते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, गारंटी के साथ तैयार कर लीजिएगा, ठीक। वैसे भी आपको जानना भी चाहिए। अगला कि आर्थिक प्रणाली, ये भी अति लघुत्तरीय में कई बार फंस चुका है प्रश्न, ध्यान रखेंगे। मांग को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से, ये भी कई बार आ चुका है। तो कुछ तत्व हैं जैसे कि जनसंख्या का आकार एवं रचना, आय का वितरण, वस्तु की अपनी कीमत, संबंधित वस्तुओं की कीमतें, उपभोक्ता की आय, कीमत परिवर्तन की संभावनाएं, ये होती है मांग को प्रभावित करने वाले कुछ एलिमेंट्स, यानी जिनको हिंदी में बोलते हैं तत्व, जिनको आपको कम से कम आठ से दस तैयार कर लेना है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। प्रतिफल के नियम कभी कदार आता है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। अगला क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, कई बार आ चुका प्रश्न परीक्षा में, तो इसको भी आप फोकस कर लेना है, ठीक है, ओके। साम से आप क्या समझते हैं, कभी कदार आता तो आपकी इच्छा तो तैयार कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन उत्तर उसका दोनों आप लोगों के समक्ष हमने प्रस्तुत किया है, ठीक है। कीमत प्रभाव किसे कहते हैं, कभी कदार आता, अभाव लगान ये ज़्यादा बार मतलब कई बार परीक्षा में आ चुका, तो नब्बे प्रतिशत उम्मीद है एक प्रश्न फंसेगा, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि पूंजीवाद, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इस पर जरूर फोकस करना है, ठीक है। कीमत विभेद ये कभी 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 आता है, आप पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा, अस्सी प्रतिशत ही उम्मीद है इस प्रश्न के आने की, तो पढ़ लीजिएगा तो बेटर ही रहेगा, ओके। अगला कि सीमांत प्रतिस्थापन दर क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड परसेंट प्रश्न फंसेगा आपकी परीक्षा में, श्योर के साथ मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, ओके। प्रतिष्ठा, ठीक है, प्रतिस्थापन सीमांत की दर और ठीक है, सीमांत प्रतिस्थापन दर क्या है, इन दोनों के बारे में आपको जरूर पढ़ लेना है, ठीक है। एक फंस जाएगा। एकाधिकार कीमत कभी कदार आता है, सीमांत उपयोगिता हमेशा आता है। देखिए ये प्रश्न ऊपर दीर्घ उत्तर में पूछा गया था, उसी का उत्तर देख लीजिए। सीमांत उपयोगिता और सम सीमांत उपयोगिता के नियम, ये वाला क्वेश्चन ज़्यादा आता है और सम सीमांत वाला कम आता है, ठीक है। तो अगर दोनों तैयार कर लेंगे तो एक तो पक्का फंस ही फंस जाएगा। बाजार मूल्य ये भी पिछले सालों में कई बार आ चुका है, इस बार तो नहीं आया था लेकिन पिछले साल आ चुका है, ठीक है। पानी ये इतना महत्वपूर्ण, एकाधिकार कभी कदार अति लघुत्तरीय देखने को मिलता है, ठीक है। प्रश्न है कि सामोत्पादक वक्र से क्या समझते हैं, भी कई बार आ चुका प्रश्न परीक्षा में, ठीक है, तो इस पर आपको फोकस कर लेना है।
ठीक है, उपभोक्ता की बचत, इसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक। पूंजीवाद, ठीक है, इससे क्या आशा है, ये भी कई बार आ चुका है, तो इसको भी फोकस कर लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार के जो जो मैंने प्रश्न बताए हैं मॉडल पेपर में, उनका तैयार करना है उत्तर, और उस मॉडल पेपर में दिए गए सारे प्रश्नों का उत्तर इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। और बाकी दो चार क्वेश्चन होंगे जिनका नहीं मिलेगा, उसको आपको इंटरनेट पर सर्च कर लेना है। बाकी इस मॉडल पेपर में और भी क्वेश्चन आंसर जो दिए गए हैं, जैसे कि पूंजीवाद से क्या समझते हैं, सीमांत दर, ये सब आपको तैयार कर लेना है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ जो है 26 पेज की, इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा, ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल जाए। हम ये वीडियो उन सभी छात्रों के लिए बनाते हैं जो एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम किए हैं, या फिर बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने ना मात्र के लिए की है, जिन्होंने ना उनके पास क्वेश्चन बैंक है, ना तो बुक है, ना तो फ्रीज है, कुछ भी नहीं है, ये उनके लिए है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। बाकी आपकी इच्छा है तो तैयार कर लीजिएगा, हेल्प ज़रूर मिलेगी, बहुत ज़्यादा मिलेगी। जय हिंद।